BJP के प्रचार से गायब वसुंधरा, Rajasthan में 15 सीटों पर बदले समीकरण। ना PM modi की रैली में गई, ना ही गृह मंत्री के कार्यक्रम में दिख रही है राजे। BJP ने बनाया है स्टार प्रचारक, लेकिन राजे ने नहीं की एक भी रैली। सीएम पद नहीं मिलने के बाद से ही Rajasthan में BJP के दिग्गज नेता Vasundhara Raje सिंधिया की नाराजगी की खबरें आ रही थी। लोकसभा चुनावों में BJP ने राजे के अधिकांश समर्थकों के टिकट काट दिए, लेकिन झालावाड़ सीट पर उनके बेटे दुष्यंत सिंह को जरूर टिकट दे दिया। इसके बाद से वसुंधरा ने भी खुद को झालावाड़ सीट तक सीमित कर लिया। वो BJP के स्टार प्रचारक हैं, लेकिन झालावाड़ को छोड़कर किसी दूसरी सीट पर प्रचार करने नहीं गई। BJP के इंटरनल सर्वे में राज्य में राजे की लोकप्रियता सबसे ज्यादा है। ऐसे में उनके चुनाव प्रचार से दूरी बनाए जाने की खबर से कांग्रेस को सबसे ज्यादा राहत महसूस हो रही है। विधानसभा चुनावों की तुलना में कांग्रेस इस बार ज्यादा एकजुट दिखाई दे रही है। तीन पार्टियों के साथ आरएलपी, बीएपी और सीपीएम के साथ कांग्रेस ने गठबंधन किया है। यानी कांग्रेस विधानसभा चुनावों की तुलना में पहले से ही मजबूत स्थिति में थी और अब राज्य में BJP के सबसे बड़ी नेता की नाराजगी की खबर ने कांग्रेस को और भी मजबूत स्थिति में खड़ा कर दिया है। Rajasthan में पहले चरण में वोटिंग शुरू होने वाली है और पहले चरण में राजे ने किसी भी उम्मीदवार के समर्थन में कोई रैली नहीं की, जबकि 2019 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने हर उम्मीदवार के लिए कम से कम एक रैली या फिर रोड शो जरूर किया था। वसुंधरा की नाराजगी को लेकर दावा किया जा रहा है कि वो सीएम भजनलाल को अपनी ताकत दिखाना चाहती हैं। 2014 और 2019 में Rajasthan में BJP के प्रचार की कमान राजे के हाथ में रही तो BJP ने दोनों ही बार क्लीन स्वीप किया। अब भजनलाल के सामने हैट्रिक लगाने की चुनौती है। अगर राज्य में BJP की सीटों की संख्या 20 से कम होती तो फिर भजनलाल की सरकार संकट में फंस जाएगी। और इस समय जो सर्वे रिपोर्ट आ रही है उसमें साफ है कि भजनलाल मुश्किल में है। BJP का Rajasthan में खराब प्रदर्शन राज्य को फायदा पहुंचा सकता है। Vasundhara Raje गुट दबाव की रणनीति पर काम कर रही हैं, लेकिन खुलकर बैटिंग नहीं कर पा रही हैं। वैसे अब BJP के ही तमाम नेता ये मानने लगे हैं कि इंडिया गठबंधन 6 से 7 सीटें आसानी से जीत रहा है, ये संख्या बढ़ भी सकती है। अब तो कांग्रेस नेताओं ने भी राजे की नाराजगी को मुद्दा बनाना शुरू कर दिया है। वैसे 5 महीने पहले Rajasthan विधानसभा चुनावों के समय भी राजे की नाराजगी की खबरें सामने आई थी, लेकिन बाद में उन्होंने पार्टी के पक्ष में जमकर प्रचार किया था। BJP की तरफ से सबसे ज्यादा रैलियां वसुंधरा ने ही की थी, लेकिन 4 महीने बाद हालात पूरी तरह से बदल गए हैं। राजे ने झालावाड़ को छोड़कर किसी दूसरी सीट पर ना तो रैली की और ना ही रोड शो किया। Rajasthan में पहले चरण का मतदान 19 अप्रैल को होने जा रहा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह समेत कई केंद्रीय मंत्री प्रचार के लिए Rajasthan के कई चक्कर काट चुके हैं। प्रदेश के सीएम भजनलाल शर्मा और दोनों उप मुख्यमंत्री भी सभी सीटों पर प्रचार के लिए पूरा जोर लगाए हुए हैं, लेकिन Vasundhara Raje झालावाड़ से बाहर ही नहीं निकली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब तक प्रदेश में पांच चुनावी सभा और एक रोड शो कर चुके हैं, लेकिन राजे पीएम की किसी भी चुनावी कार्यक्रम में नजर नहीं आई। प्रदेश के पहले चरण का प्रचार थमने के बाद प्रदेश के राजनीतिक गलियारों में ये सवाल गूंज रहा है कि आखिर राजे प्रचार से क्यों दूर हैं? क्या वे केवल अपने बेटे की सीट तक सिमट कर रह गई हैं? फिलहाल ये कहा जा रहा है कि Vasundhara Raje सिंधिया की नाराजगी के चलते 15 सीटों पर BJP बुरी तरह से फंस गई है। उसके लिए इन सीटों पर मुश्किलें खड़ी हो गई हैं। Vasundhara Raje सिंधिया भले ही पार्टी उम्मीदवारों के खिलाफ कोई बयान नहीं दे रही हैं, लेकिन उनके चुनाव प्रचार से दूर रहने के चलते उनके समर्थकों के बीच जो संदेश जा रहा है उससे BJP डरी हुई दिखाई दे रही है। ऐसे में अब भजनलाल शर्मा के लिए हालात मुश्किल बनते दिखाई दे रहे हैं और जमीन पर भी इसका असर दिखाई दे रहा है। BJP नेताओं के कार्यक्रमों में भीड़ दिखाई नहीं दे रही है। सोशल मीडिया पर कई वीडियो वायरल हो रहे हैं जिसमें BJP नेता आपस में ही उलझते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस बीच जाट और राजपूत समाज का गुस्सा भी BJP के खिलाफ बढ़ता ही जा रहा है। यानी Rajasthan को लेकर BJP भले ही दावा कुछ भी करे, लेकिन उसके नेताओं में डर साफ-साफ दिखाई दे रहा है।